Hello everyone, welcome back to Bihar Daroga PT 2021 Eduteria practice set में। ओके, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसके पहले हमने चार प्रैक्टिस सेट eduteria के कवर किए थे और आज हम लोग देखेंगे पांचवें प्रैक्टिस सेट को। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले पहला क्वेश्चन के साथ। और हाँ, अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि हमारी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर। तो पहला क्वेश्चन है कि भारत में अधिकतर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? ओके, भारत में अधिकतर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन वन भारत में अधिकतर पाए जाते हैं। ठीक है, इसे मानसूनी वन भी कहा जाता है। ठीक है, और ये जो इसकी एक विशेषता है कि 70 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में ये पाए जाते हैं। ये जो वन होते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, वो 70 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। ठीक है, इनमें कुछ प्रमुख वृक्ष हैं जैसे कि चंदन, शीशम, महुआ, साल, ये सारे वृक्ष प्रमुख है। ठीक है, क्या क्या? चंदन, शीशम, महुआ, साल। वर्षा यहाँ कितनी होती है? 70 से 200 सेंटीमीटर। ठीक है, और इसे मानसूनी वन भी कहा जाता है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन अधिकतर भारत में पाए जाते हैं, मतलब भारत में अधिकतर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, काचीन पहाड़ियाँ भारत और किस देश के साथ सीमा का निर्माण करती हैं? इसका राइट आंसर है म्यांमार। म्यांमार के साथ काची पहाड़ियाँ भारत और म्यांमार के बीच में सीमा निर्माण करती है। ठीक है, कांची पहाड़ियाँ जो है वो भारत और म्यांमार के बीच में सीमा का निर्माण करती है, मतलब एक तरह का बॉर्डर का काम करती है काचिन की पहाड़ियाँ। ठीक है, काचिन जो पहाड़ी है वो आपका अरुणाचल प्रदेश से मतलब मिलता जुलता है। ठीक है, यह पहाड़ी अरुणाचल प्रदेश से लगती है। ठीक, याद रहेगा, अरुणाचल प्रदेश से, और ये भारत और म्यांमार के बीच में बॉर्डर बॉर्डर को कनेक्ट करता है काची पहाड़ियाँ, या फिर कह ले दोनों को सेपरेट करता, अलग करता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी के बारे में कौन सा कथन गलत है? ठीक है, जलोढ़ मिट्टी के बारे में आपको कौन सा कथन गलत है ये बतलानी है। ठीक है, तो जलोढ़ मिट्टी नवीन जलोढ़ मृदा को बांगर कहते हैं, ये गलत बात है। नवीन जलोढ़ मृदा को बांगर नहीं कहते हैं, बल्कि नवीन जलोढ़ मृदा को खादर कहते हैं। ठीक है, बांगर जो होते हैं वो पुराने जलोढ़ मृदा को कहते हैं। ठीक है, बांगर किसको कहते हैं? पुराने जलोढ़ मृदा को बांगर कहते हैं। ठीक है, यानी कि पुना पुराने जो जलोढ़ मिट्टी होते हैं उसको बांगर कहते हैं और नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं। ठीक है, याद कैसे रखना, बार बार आप भूल जाओगे।
तो बांगर से याद रखना बाबा, ठीक है, बाबा बोले तो बुजुर्ग, ठीक है, दादा, ठीक है। तो बाबा दादा ये सब सारे क्या होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, पुराने आदमी होते हैं, ठीक है। तो इसी से आपको ध्यान में आ जाना चाहिए, बांगर बोले तो पुराना, यानी कि बाबा, बाबा पुराना आदमी है, बूढ़ा बुजुर्ग है, ठीक है। तो वो क्या हो जाएंगे, बुजुर्ग आदमी हो जाएंगे, पुराने आदमी हो जाएंगे। तो इसी तरह से आप याद रखिएगा, पुराने जलोढ़ मिट्टी बांगर होगा और नवीन जलोढ़ मिट्टी खादर होगा। यानी कि एक याद रहेगा तो दूसरा अपने आप याद हो जाएगा। यानी कि बांगर आपको याद है तो खादर खुद ब खुद याद हो जाएगा। बांगर बोले तो बाबा, बाबा बोले तो पुराना, और पुराना बोले तो पुरानी जलोढ़ मृदा, ठीक है। चलिए ठीक है, तो ये पूछ रहा था कौन सी गलत है, तो हम ये भी देख लेते हैं कि जलोढ़ मृदा के कुछ अन्य विशेषताएं क्या क्या है। तो ऑप्शन से ही आप बहुत कुछ सीख सकते हो, ठीक है। तो जलोढ़ मिट्टी भारत में एक बड़े भूभाग पर पाई जाती है, ठीक है, ये बात सही है। और जो जलोढ़ मिट्टी होती है इसमें पोटास और चूने की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी में जो क्या बोलते हैं, पोटास की मात्रा और चूने की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है, मतलब पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है, सर्वाधिक नहीं, पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है, ठीक है। भारत के उत्तरी मैदान में जलोढ़ मृदा का सर्वाधिक विकास हुआ है, जाहिर सी बात है जलोढ़ मृदा वहीं होते हैं जो बा-, बाढ़ संभावित क्षेत्र होते हैं, या फिर कह लें हम मैदानी क्षेत्र, ठीक है। तो मैदानी क्षेत्र में इसका जो विकास है वो सर्वाधिक हुआ है। भारत में सबसे अधिक भूभाग पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, बात जानते हैं आप, ठीक। बस इसमें जानने वाली एक ये बात है कि मृदा मिट्टी, इस मृदा मिट्टी में गहन कृषि की जाती है, यानी कि किसानों को सबसे पसंदीदा अगर कोई मिट्टी होती है तो वो जलोढ़ मिट्टी होती है। क्या होती है? जलोढ़ मिट्टी, जो कि बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है, ठीक है। गहन कृषि इस पर की जाती है क्योंकि इसमें पोटास और चूने की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। क्या? पोटास और चूने की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। यानी कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे जलोढ़ मिट्टी में पोटास एवं चूने की मात्रा पाई जाती है या नहीं, तो हाँ पाई जाती है, ठीक है। तो ये बात है, और ये भारत के एक बड़े भूभाग पर पाई जाती है, याद रहेगा आपको बिल्कुल। अब बांगर को जरूर याद रखिएगा, बा, बांगर बोले तो बाबा, जो कि पुरानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर उड़ीसा। भारत में बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन उड़ीसा द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? उड़ीसा द्वारा, ठीक है। भारत के कुल बॉक्साइट उत्पादन का 50% अकेले उत्पादन केवल उड़ीसा करता है, यानी कि टोटल भारत में 50% बॉक्साइट का उत्पादन उड़ीसा करता है, ठीक है। तो डेटा याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं, केवल आप इतना याद रखो कि बॉक्साइट का सबसे ज़्यादा अगर कोई उत्पादन करता है वो उड़ीसा है। कौन है? उड़ीसा है, ठीक है। बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य तो उड़ीसा। अगला क्वेश्चन, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर है छत्तीसगढ़। जी हाँ, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में। कहाँ? छत्तीसगढ़ में। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में पड़ता है। ठीक है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में पड़ता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार कीजिए। उपरोक्त में से किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं? ठीक है, आपको दो तीन सारे स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से किन क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं, यानी कि उत्तर पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, इन तीनों क्षेत्रों में किस क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है वन एंड टू, यानी कि उत्तर पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट। उत्तर पूर्वी हिमालय यानी कि नॉर्थ ईस्ट, जो नॉर्थ ईस्टर्न हिमालय स्टेट है या कह लें नदर्न ईस्ट स्टेट्स, ठीक है, तो जा, जाहिर सी बात है उधर जो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है। कैसे? तो आपको मैंने बतलाया था इसके पहले वाले क्वेश्चन में, यानी कि पहला जो क्वेश्चन था कि यहाँ पे तकरीबन सत्तर से दो सौ सेंटीमीटर वर्षा होती है। तो जिस एरिया में सत्तर से दो सौ सेंटीमीटर वर्षा होगी वहाँ पे उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाया जाएगा। तो आपको मालूम होगा कि सबसे अधिक जो वर्षा होती है मौसिनराम मेघालय में, तो वो तो नॉर्थ ईस्ट में ही पड़ता है। ठीक है, तो उत्तर पूर्व में भाई उष्णकटिबंधीय वर्षा वन तो पाया जाएगा ही। तो पहला आंसर आपका सही हो गया कि उत्तर पूर्वी हिमालय राज्यों में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। ठीक है, विशेषकर मेघालय ये सब जो आसपास एरिया है उन सब क्षेत्रों में। ठीक है, अगला है पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट में भी तकरीबन 200 सेंटीमीटर के आसपास तक वर्षा वहाँ भी होती है। क्यों? क्योंकि वे वो जो एक है छायावृत्त के अधोमुखी, यानी कि ये जो वो क्या बोलते हैं रेन शेड एरिया होता है ना, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मतलब अगर जिस और पहाड़ हो, जैसे पश्चिमी घाट क्या एकदम इस तरह से स्टीप एकदम खड़ा हुआ पर्वत है, ठीक है, पूरा ऊंचा। आपको मालूम होनी चाहिए कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट में सबसे ज़्यादा ढलान किस ओर है, तो पूर्वी घाट में। ठीक है, और ये केवल मैं नहीं बोल रहा हूँ, इसके इसका प्रमाण भी है। जैसे कि ज़्यादातर नदी आप देखते होंगे कि पूर्वी घाट बे ऑफ बंगाल में जाके गिरती है। ठीक है, इसका मतलब है कि ढलान इस ओर अधिक है। तो पश्चिमी घाट में चूंकि ऊंचाई अधिक है तो अरब सागर से जो भी वर्षा होनी होती है, मतलब उस ओर से जब हवा आती है तो वहाँ से तो आर्द्रता लेके आती है और आके पश्चिमी घाट में टकराती है और वहीं पे बारिश कर देती है। ठीक है, तो पश्चिमी घाट में काफ़ी ज़्यादा बारिश होती है। वहीं अगर पश्चिमी घाट का जस्ट आप अपोजिट जाएं थोड़ा पूर्व साइड में, तो उधर पूरा समझ लीजिए कि बारिश बहुत कम होता है, क्योंकि छायावृत्त रीजन में वो पड़ जाता है जहाँ की बारिश नहीं हो पाता है। तो और अगर हम पूर्वी घाट की बात करें तो पूर्वी घाट में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाया नहीं जाता है। क्यों?
क्योंकि इसके पीछे एक भौगोलिक कारण भी है, ठीक है। और बाढ़ तो आप देखते होंगे कि अधिकतर पूर्वी घाट साइड में ज़्यादा आता है, लेकिन उसके पीछे कारण है कि पश्चिम में ज़्यादा बारिश होती है तो बढ़ बढ़ के सारे नदियाँ इधर ही बहती है, तो नदियों से कहीं ना कहीं बाढ़ बन जाते हैं। तो ये जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है वो आपको उत्तर पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट में ही पाया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर भारत में हम देखें भारी वर्षा वाले क्षेत्र जैसे कि अंडमान व निकोबार द्वीप, उत्तर पूर्वी राज्य, ठीक है, पश्चिमी घाट के कुछ हिस्सों में ये वन पाया जाता है। तो मेनली तीन, भारत के तीन रीजन में ज़्यादातर ये वन जो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। एक हो गया आपका क्या बोलते हैं, उत्तर पूर्वी हिमालय राज्य, पश्चिमी घाट और अंडमान व निकोबार द्वीप। जी हाँ, अंडमान निकोबार द्वीप में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ भारी मात्रा में वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन, बढ़ते हैं आगे की ओर। कुछ ज़्यादा ही मैंने डिस्कस कर दिया। सो सुंडा ट्रेंच किस सागर महासागर में स्थित है? ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है सुंडा ट्रेंच किस सागर महासागर में स्थित है? इसका राइट आंसर हिंद महासागर। सुंडा ट्रेंच जो है हिंद महासागर में स्थित है, ठीक है। सुंडा ट्रेंच कहाँ स्थित है? हिंद महासागर में। अगला क्वेश्चन है अमरावती, हेमावती, कावेरी किसकी सहायक नदियाँ हैं? अमरावती, हेमावती, कावेरी ये कावेरी नदी की सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। अमरावती, हेमावती, कावेरी किसकी सहायक नदियाँ हैं? कावेरी नदी की, ठीक है, कावेरी नदी की। कावेरी नदी का उद्गम जो है, उद्गम स्थल वो ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलता है। ब्रह्मगिरी पहाड़ी कहाँ पड़ेगा आपका? कर्नाटका में, ठीक है। कावेरी नदी का उद्गम क्षेत्र कहाँ है? ब्रह्मगिरी पहाड़ी, जो कि कर्नाटका में पड़ता है, ठीक है। कर्नाटका से कावेरी नदी निकलती है, निकलते हुए पूर्व दिशा की ओर बढ़ते चल जाती है, ठीक है। कावेरी नदी का उद्गम कहाँ? ब्रह्मगिरी पहाड़ी में, ठीक है। और कावेरी नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? काबनी है, स्वर्ण सुवर्णावती है, अमरावती है, ये सारे नदियाँ हैं जो कि दाहिने तट से मिलती है, ठीक है। ये सारी नदियाँ किससे मिलती है? दाहिने तट से, काबनी, सुवर्णावती, अमरावती, ठीक है। और बाएं तट से मिलने वाली सहायक नदियाँ जैसे हेमवती, अर्कावती, हरंगी, हेमवती, अर्कावती, हरंगी, ये सारी नदियाँ बाएं तट से मिलती है, ठीक है। तो केवल आपको इतना याद रखना है इनका सहायक नदियों के बारे में कि कावेरी नदी का सहायक नदी कौन कौन सा है। तो कावनी है, सुवर्णावती है, अमरावती है, हेमवती है, कर्मावती है, हरंगी, यानी कि वती वती आ गया तो समझ लीजिए कावेरी का। ज़्यादातर इसकी जितनी भी नदियाँ हैं वती वती, लास्ट में वती लगा हुआ है, यानी कि समझ जाइएगा कावेरी नदियाँ, ठीक है। <clears throat> Kaveri नदियों की सहायक नदियाँ। अगला क्वेश्चन है, एक घंटे के अंतर के लिए कितने देशांतर की आवश्यकता होती है? तो आपको मालूम होना चाहिए कि पंद्रह डिग्री, एक घंटे के अंतर के लिए पंद्रह डिग्री देशांतर की आवश्यकता होती है और एक मिनट के अंतर के लिए चार डिग्री देशांतर, ठीक है, याद रखिएगा एक मिनट के लिए चार डिग्री और एक घंटे के लिए पंद्रह डिग्री का अंतर होता है। ओके, ओ सॉरी सॉरी मैंने गलत बोला, एक डिग्री देशांतर के लिए मतलब एक डिग्री अंश बराबर होगा चार मिनट, ठीक है, एक डिग्री अंश देशांतर बराबर चार मिनट और पंद्रह डिग्री देशांतर बराबर एक घंटा, ठीक है। तो अगर एक डिग्री की बात हो तो चार मिनट, ठीक है, और एक, एक डिग्री की बात हो तो चार मिनट, पंद्रह डिग्री की बात हो तो एक घंटा, ठीक है। तो ये हो गया, क्यों? क्योंकि चौबीस घंटे में तीन सौ साठ डिग्री घूमती है पृथ्वी, ओके। तो इस हिसाब से अगर आप एक घंटे में देशांतर के 360 से 24 भाग दोगे तो 15 डिग्री अंश देशांतर सूर्य के ठीक सामने से होकर जाते हैं, अर्थात एक डिग्री अंश देशांतर के अंतर के लिए स्थानीय समय से चार मिनट का अंतर होता है। बस सर आपको केवल इतना याद रखना है कि एक घंटा बोले तो पंद्रह डिग्री और चार मिनट बोले तो एक डिग्री, या फिर इसी को उलट दीजिए, एक डिग्री बोले तो चार मिनट, पंद्रह डिग्री बोले तो एक घंटा, बस। अगला क्वेश्चन, भारतीय भारत की राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से किस वर्ष तक जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का हमारा दीर्घावधि लक्ष्य है? तो ये जो बोल रहा है राष्ट्रीय जनगणना नीति 2020 जो है, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2020, इसके अनुसार जो हमारा लक्ष्य है जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का वो 2045 है। कब है? 2045 तक हमें जनसंख्या स्थिरता को प्राप्त करनी है। वर्ष दो हज़ार पैंतालीस तक, वर्ष 2045 तक हमें जनसंख्या यानी कि भारत को जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य कब रखा गया है? 2045 तक। किसके अनुसार? भारत की राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2020 के अनुसार। याद रखिएगा। गाय के नस्लों में कौन विदेशी नस्ल का है? गाय के नस्लों में कौन विदेशी नस्ल का है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, फ्रिजियन। फ्रिजियन जो है, फ्रिजियन, फ्रिजियन जो है वो गाय के नस्लों में कौन से विदेशी नस्ल का है? तो फ्रिजियन जो है गाय की एक विदेशी नस्ल है। फ्रिजियन जो है वो गाय की एक विदेशी नस्ल है। फ्रिजियन गाय की एक विदेशी नस्ल है, लेकिन अन्य सारे नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
पाइप्ड जो पाइप्ड प्राकृतिक गैस होते हैं पीएनजी यानी कि प्रेशराइज्ड नेचुरल गैस बोलते हैं, ठीक है। प्रेशराइज्ड नेचुरल गैस जो है उसका प्रयोग किया जाता है किस लिए? तो खाना पकाने के लिए, ठीक है। पकाने के लिए, भोजन बनाने के लिए हम लोग पीएनजी गैस का उपयोग करते हैं, जो हमारे घरेलू उपयोग के लिए डेली जो हम लोग गैस लाते हैं गैस एजेंसी से, ठीक है, इंडियन हो, एचपी हो या जो भी भारत गैस हो, तो वो सब में क्या होते हैं, पीएनजी गैस होते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग पकाने के लिए या भोजन बनाने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। पीएनजी गैस याद रहेगा आपको। प्रोसेस उसको, उसका फुल फॉर्म क्या होता है, प्रेशराइज्ड नेचुरल गैस, लेकिन इसको शॉर्ट में ये भी लोग बोलते हैं कभी कभी piped natural gas, piped natural gas, ठीक है। एलपीजी होता है liquefied pressurised gas, LPG cylinder का एक बेहतर विकल्प है, गैस के प्रयोग में किया जाता है। कुछ खास दिया नहीं है एक्सप्लेनेशन में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है? तो संलयन अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है। संलयन अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है, ठीक है। संलयन अभिक्रिया बहुत तीव्र चाल से होती है, जिसके परिणाम स्वरूप सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय अनियंत्रित संलयन क्रिया पर आधारित है। जो हाइड्रोजन बम होते हैं वो नाभिकीय यानी कि न्यूक्लियर अनियंत्रित संलयन होता है, जिसको कंट्रोल नहीं किया जाता, नियंत्रित नहीं किया जा सकता, ठीक है। अनकंट्रोल संलयन होता है, फ्यूजन होता है, डिफ्यूजन फ्यूजन होता है, ठीक है। हाइड्रोजन बम जो होते हैं वो नाभिकीय अनियंत्रित संलयन क्रिया पर आधारित होता है, ठीक है। तो आपको हमें केवल इतना याद रखना है कि सबसे अधिक वो कौन सी अभिक्रिया है जो सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा हो करता है, तो वो होगा संलयन अभिक्रिया। हाइड्रोजन बम इसी पर आधारित है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में किसका उपयोग परमाणु भट्टी में नियंत्रक छड़ों की तरह किया जाता है? ठीक है, नियंत्रक छड़ों की तरह किया जाता है। परमाणु भट्टी में एक रोड होता है, ठीक है, छड़ होता है जिसको हम लोग नियंत्रक छड़ कहते हैं, तो किसका प्रयोग किया जाता है? तो वो बोरॉन होता है। बोरॉन का प्रयोग हम लोग नियंत्रक छड़ के लिए किया करते हैं। नियंत्रक सॉरी जो न्यूक्लियर भट्टी होती है यानी कि परमाणु भट्टी, उसमें हम लोग जो एक रोड होता है कंट्रोल करने के लिए या कह लीजिए ठंडा करने के लिए, तो उसको वो किस चीज़ का बना होता है? तो बोरोन का। वो वो जो रोड होता है, वो छड़ जो होता है वो बोरोन का होता है, ठीक है। परमाणु भट्टी में, परमाणु भट्टी में वो जो रोड होता है वो क्या होता है? बोरोन का प्रयोग किया जाता है। कभी कभी कैडमियम का भी हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है। यानी कि आपसे पूछे कि परमाणु भट्टी में जो नियंत्रक छड़ होते हैं जो नियंत्रक छड़ होते हैं वो किस किस चीज़ का बना होता है? तो कैडमियम और बोरोन का, ठीक है। कैडमियम तथा बोरोन का प्रयोग किया जाता है नियंत्रक छड़ के रूप में, जबकि विमंदक यानी कि विमंदक के रूप में भारी जल तथा ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। <clears throat> ये तो आप रट ही लो। <clears throat> अगर आपसे विमंदक के बारे में पूछे तो आपको बतलानी है भारी जल और ग्रेफाइट, ठीक है। भारी जल और ग्रेफाइट का प्रयोग विमंदक के प्रयोग में किया जाता है, ठीक है। और नियंत्रक छड़ का छड़ के रूप में प्रयोग कैडमियम और बोरोन का किया जाता है। यानी नियंत्रक छड़ बोले तो कैडमियम बोरोन, और विमंदक बोले तो भारी जल और ग्रेफाइट। विमंदक बोले तो भारी जल तथा ग्रेफाइट, और नियंत्रक छड़ बोले तो कैडमियम और बोरोन। याद रहेगा ऑफ कोर्स। चलिए अगला क्वेश्चन है, चिली सोरा किसका सामान्य नाम है? सोडियम नाइट्रेट का। चिली सोरा सोडियम नाइट्रेट का नाम है। चिली सोरा सोडियम नाइट्रेट का नाम है। यह अटाकामा मरुस्थल में सर्वाधिक पाया जाता है। ये जो चिली सोरा है वो अटाकामा जो डेजर्ट है, अटाकामा डेजर्ट, वहाँ पे सबसे अधिक पाया जाता है सोडियम नाइट्रेट, ठीक है। सोडियम नाइट्रेट या कह ले चिली सोरा, वो सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है? अटाकामा डेजर्ट, ठीक है। अटाकामा डेजर्ट में सबसे अत्यधिक पाया जाता है सोडियम नाइट्रेट, जिसको हम लोग चिली सोरा कहते हैं। चिली सोरा को का रासायनिक नाम क्या है? Sodium nitrate. चिली सोरा को क्या कहते हैं? Sodium nitrate. Sodium nitrate को क्या कहते हैं? चिली सोरा। चिली सोरा कहाँ सबसे अधिक पाया जाता है? अटाकामा डेजर्ट में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन कार्बोलिक कार्बोलिक अम्ल के नाम से भी जाना जाता है? कार्बोलिक अम्ल के नाम से फिनोल नाम, फिनोल को जाना जाता है, ठीक है। फिनोल क्या है? कार्बोलिक अम्ल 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 है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। परमाणु तत्व संख्या उनतीस किससे संबंधित है? तो डी ब्लॉक से। परमाणु संख्या जो उनतीस है वो डी ब्लॉक से संबंधित है। डी ब्लॉक से संबंधित है परमाणु संख्या उनतीस, ठीक है। उनतीस कॉपर यानी कि कॉपर को कहते हैं, सी यू को, ठीक है, जो कि डी ब्लॉक में रखा गया है, ठीक है। एस पी डी में बांटा जाता है, जैसा कि आप जानते हैं कि इस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाए जाते हैं ऑफ बाउ नियम की सहायता से। जो ऑफ बाउ नियम है उसकी सहायता से तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाया जाता है और इस प्रकार ऊर्जा बढ़ते क्रम में S P D F block में बांटा जाता है, ठीक है। अगर हम परमाणु संख्या उनतीस की बात करें जो कि कॉपर को कहा जाता है, तो वो डी ब्लॉक में रखा गया है उसको, ठीक है। किस में रखा गया है? डी ब्लॉक में उसको रखा गया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जब दो परमाणुओं के बीच आबंध यानी कि बॉन्ड बनता है, जब दो परमाणु के बीच बॉन्ड बनता है तो प्रणाली यानी कि समुदाय की ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो घटती है।
जब दो बॉन्ड बनते हैं, जब दो परमाणु के बीच बॉन्ड बनता है, ठीक है, तो ऊर्जा घटती है, ठीक है, तो उनके बीच जो ऊर्जा होती है समुदायों में, वो ऊर्जा घटने लगती है, ठीक है, क्या होता है, घटने लगती है। तो आपको केवल इतना याद रखना है कि जब दो परमाणुओं के बीच बॉन्ड बनता है तो वो जो दोनों समुदाय होते हैं उन समुदायों के बीच ऊर्जा घटने लगती है, ठीक है। चलिए अगले बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किन कणों में कणीय तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? किन कणों में कणीय तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? तो इलेक्ट्रॉन में। बोल रहा है किन कणों में कणीय तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? तो इलेक्ट्रॉन में, ठीक है। इलेक्ट्रॉन में कणीय तरंग की द्विप्रकृति, दो प्रकृति देखी जाती है। इलेक्ट्रॉन में कणीय तरंग की दो प्रकृति देखी जाती है, ठीक है, दो प्रकृति देखी जाती है, दो प्रकृति देखी जाती है किसमें? इलेक्ट्रॉन में, इलेक्ट्रॉन के कणों में कणीय तरंग की दो प्रकृति देखी जाती है, जिसको हम लोग द्विप्रकृति पाई जाती है भी कहते हैं। इलेक्ट्रॉन याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? एंजाइम के प्रोटीन भाग को एपोएंजाइम कहते हैं, एपोएंजाइम कहते हैं। एंजाइम के प्रोटीन भाग को एपोएंजाइम कहते हैं। एंजाइम के प्रोटीन भाग को एपोएंजाइम कहते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है? इसका राइट आंसर है किरोटीन, किरेटिन। किरेटिन को रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण कहते हैं, ठीक है। केराटिन जो है वो एक रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है। रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है एक केराटिन। केराटिन जो है वो रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है, ठीक है। केराटिन, केराटिन, ठीक है। यह जो प्रोटीन, ये जो प्रोटीन है वो बाल, नाखूनों और सींगों इत्यादि में पाया जाता है। जो केराटिन होते हैं वो प्रोटीन, केराटिन प्रोटीन वो बाल और नाखूनों और सींगों, बाल, नाखून, सींग, ये सारे में केराटिन नामक प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। केराटिन नामक प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? नाखून, बाल और सींग में, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी भी पाचक एंजाइम का स्रावन नहीं करता? पाचक एंजाइम का स्रावन नहीं करता है यकृत। यकृत जो है कोई भी ऐसा एंजाइम सेक्रेट नहीं करता है जिससे हमारा पाचन क्रिया हो या पचे खाना जो भी, ठीक है। तो यकृत ऐसा नहीं करते। बाकी सारे लार ग्रंथि होते हैं जिसमें टाइल टाइलिन नामक एंजाइम होते हैं जो मुख से ही पाचन प्रक्रिया शुरू कर देते हैं, ठीक है। उसी तरह अग्नाशय है, क्षुद्रांश की ग्रंथियां, ये सारे कहीं ना कहीं पाचक एंजाइम सिक्रेट करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, स्रावन करते हैं, ठीक है। लेकिन लीवर जो है, यकृत जो है वो नहीं करता है पाचन एंजाइम सिक्रेट, ठीक है। चलिए ठीक है, तो ये बात है। हाँ, तो यकृत का भाई क्या सबसे जो प्रमुख कार्य है, लीवर का जो सबसे प्रमुख कार्य है वो पित्त का लगातार स्रावन करता है। क्या? जो बाइल जूस होते हैं, पित्त, पित्त जिसको कहते हैं, पित्त का लगातार स्रावन करता है ये यकृत, ठीक है। लेकिन वो कोई पाचक एंजाइम नहीं करते हैं, ठीक है। फिर भी यह पाचन में विशेषता वसाओं के पाचन में महत्वपूर्ण भाग लेता है। लेकिन अगर हम बात करें लीवर की, तो जो वसा होते हैं, वसा क्या है, एक तरह का फैट ही है समझिए, ठीक है। तो वसा के पाचन में यकृत बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है, ये बात सही है। हाँ, हालांकि ये कोई एंजाइम प्रोड्यूस नहीं करता, पाचन एंजाइम, लेकिन जो वसा होते हैं, फैट होते हैं, उसके पाचन में इनका काफ़ी बड़ा योगदान होता है। किसका? लीवर का, यकृत का। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है? विटामिन बी टू का अन्य नाम राइबोफ्लेविन है। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं। याद रखिए, ये सब क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ दिए जाते हैं। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं, राइबोफ्लेविन कहते हैं, राइबोफ्लेविन कहते हैं। विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मूत्र का असामान्य घटक है एल्ब्यूमिन। एल्ब्यूमिन मूत्र का असामान्य घटक है। एल्ब्यूमिन मूत्र का असामान्य घटक है। ओके, एल्ब्यूमिन मूत्र का असामान्य घटक है। सामान्य मूत्र में जल जो होता है पंचानवे प्रतिशत, यूरिया टू पॉइंट सिक्स परसेंट, लवण के आयन टू परसेंट और क्रिएटिनिन पॉइंट थ्री परसेंट। मूत्र में एल्ब्यूमिन नहीं होता है, मूत्र में एल्ब्यूमिन नहीं होता है, लेकिन मूत्र का असामान्य घटक है एल्ब्यूमिन। असामान्य, समान नहीं, असामान्य घटक, यानी कि मूत्र में क्या क्या होते हैं और क्या नहीं होते हैं। तो मूत्र में सोडियम होता है यानी कि नमक, यूरिया होते हैं, ठीक है, क्रिएटिनिन होते हैं, क्रिएटिनिन भी होता है, कितना क्रिएटिनिन आपको मिल जाएगा पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है, यूरिया मिल जाएगा आपको टू पॉइंट सिक्स परसेंट, जल आपका सबसे अधिक होता है नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है, और लवण आपका टू परसेंट यानी कि सोडियम टू परसेंट होगा। तो सोडियम, यूरिया, क्रिएटिनिन और जल ये सारे होते हैं मूत्र में, लेकिन एल्यूमिन नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन है।
ओके, अगला क्वेश्चन है, महारंध्र जो एक द्वारक है, महारंध्र जो एक द्वारक है निम्न में से कहाँ होता है? तो कपाल में। महारंध्र एक द्वारक है जो कपाल में होता है। महारंध्र एक द्वारक है जो कपाल में होता है। कपाल बोले तो मस्तिष्क, ठीक है। महारंध्र जो एक द्वारक है कपाल में होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? सो सात दशमलव चार। जो ह्यूमन रुधिर होते हैं, ब्लड होते हैं, उसका पीएच मान सेवन पॉइंट फोर होता है, सात दशमलव चार होता है मानव रुधिर का पीएच मान। मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? सात दशमलव चार। अब आगे बढ़ते हैं, ईसीजी, ईसीजी किसकी गतिविधि को दर्शाता है? तो ईसीजी हृदय की गतिविधि को दर्शाता है, ठीक है। ईसीजी हृदय की गति को दर्शाता है, ठीक है। ईसीजी बोले तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम एक प्रकार का चिकित्सीय परीक्षण है जो हृदय की गतिविधि को दर्शाता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम एक प्रकार का चिकित्सीय परीक्षण है जो हृदय की गतिविधि को मापता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दोनों बहिस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में व्यवहार नहीं करता? ठीक है, मतलब वो कौन सी ग्रंथि है जो बहिस्रावी और अंतःस्रावी दोनों में का व्यवहार नहीं करता, मतलब व्यवहार दोनों नहीं है। देखिए जैसा कि आप लोग जानते हैं कुछ ग्रंथियां अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है और कुछ ग्रंथियां बहिस्रावी ग्रंथि होती है, ठीक है। तो वे कौन सी ग्रंथि है जो दोनों नहीं है? <clears throat> तो पीयूष ग्रंथि जो है वो दोनों बहिस्रावी ग्रंथि या फिर अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में व्यवहार नहीं करता है, अन्य सारे करते हैं, ठीक है, केवल पीयूष ग्रंथि नहीं करता है। ट्वेंटी एट के कहा, पीयूष ग्रंथि शरीर के सबसे छोटी आंत अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। पीयूष ग्रंथि क्या है? एक अंतःस्रावी ग्रंथि है जो कि सबसे छोटी जो आंत है वहाँ पाया जाता है, ठीक है। तथा इस ग्रंथि के हार्मोन्स अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को नियंत्रित करता है और ये जो इसके जो हार्मोन्स होते हैं वो अन्य सारे जो ग्रंथि हैं और उनसे जो निकलने वाली ग्रंथियां हैं या सॉरी हार्मोन्स हैं उसको रेगुलेट करता है। या आप केवल इतना कह लीजिए कि पीयूष ग्रंथि जो है वो अन्य सारी ग्रंथियों को रेगुलेट करता है। इसे मास्टर ग्रंथि कहते हैं, जबकि अग्नाशय, वृषण तथा अंडाशय मिश्रित ग्रंथियां हैं, यानी कि बाकी सारे जो हैं वो अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों हैं, दोनों के रूप में व्यवहार करते हैं, लेकिन ये केवल अंतःस्रावी ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि, जिसको मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, पीयूष को पिट्यूटरी ग्लैंड भी कहते हैं इंग्लिश में।
अगला क्वेश्चन और देखते हैं, निम्न में से कौन सा प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबद्ध होते हैं? चालन और श्वसन। चालन और श्वसन प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं। चालन और श्वसन अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं। अगला क्वेश्चन, किसी वृक्ष को अधिकतम हानि निम्न में से कैसे पहुंचती है? किसी वृक्ष को अधिकतम हानि निम्न में से कैसे पहुंचती है? तो उसकी छाल का नाश होने से। जब अगर किसी वृक्ष का छाल निकाल दिया जाए तो उस वृक्ष का वृक्ष का सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, ठीक है, उसको सबसे ज़्यादा हानि होती है, ठीक है। किसी वृक्ष को पहुँच वृक्ष में फ्लोएम ऊतक का अभाव हो जाता है, ठीक है। छाल निकाल देने से वृक्ष में फ्लोएम ऊतक का अभाव हो जाता है, जिससे खाद्य परिवहन की क्रिया बाधित होती है, जिससे खाद्य परिवहन यानी कि खाना पीना उसका बंद हो जाता है। अगर आप छाल निकाल दें पेड़ पौधे का तो उससे क्या होता है कि फ्लोएम ऊतक का अभाव हो जाता है, कमी हो जाता है। उसमें फ्लोएम ऊतक होता है, उसके छाल में फ्लोएम ऊतक होता है। क्या? फ्लोएम टिश्यू, फ्लोएम टिश्यू होता है पेड़ों के छाल में, ठीक है। अगर आप छाल निकाल देंगे तो जो फ्लो फ्लोएम टिश्यू है, फ्लोएम छाल है, उसकी कमी हो जाएगी। जब उसकी कमी हो जाएगी तो वो अपना खाना वाना नहीं पहुंचा पाएंगे, परिवहन नहीं हो पाएगा एक जगह से दूसरे जगह तक, खाद्य आपूर्ति नहीं हो पाएगी। इससे क्या होगा, उस पेड़ का विनाश हो जाएगा और बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो उसकी छाल का नाश हो जाने से वृक्ष को अधिकतम हानि होती है। अगला क्वेश्चन, शुद्ध जल किस तापमान पर जमा जम जाता है? शुद्ध जल किस तापमान पर या फ़ारेनहाइट पर जम जाता है, ठीक है। बेसिकली सेल्सियस में नहीं बतला दी आपको, फ़ारेनहाइट में कि कितने फ़ारेनहाइट माप में शुद्ध जल जम जाता है, ठीक है। तो बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट, बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट पर शुद्ध जल जम जाता है। शुद्ध जल बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट पर जल जाता है, शुद्ध जल बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट पर जल जाता है, ठीक है। तो जल जल जो है जीरो डिग्री प्लस बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट पर जम जाता है, सौ डिग्री पर उबलता है। फ़ारेनहाइट तथा सेल्सियस में संबंध इस तरह। अगर आपको कभी पूछ दे कि सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदले तो उसका फार्मूला क्या, तो उसका फार्मूला कुछ नहीं है, आप एफ लिखो यानी कि फ़ारेनहाइट माइनस बत्तीस लिखो बटा नौ लिखो। क्या लिखो? फ़ारेनहाइट माइनस बत्तीस बटा नौ। कितना? फ़ारेनहाइट यानी एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर सी बटा पाँच। कितना? सी बटा पाँच यानी कि सेल्सियस बटा पाँच बराबर सेल्सियस बटा पाँच। एक बार फिर से बोलता हूँ, एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर सी बटा पाँच, ये दोनों बराबर हो जाएंगे। उसके बाद जिसका वैल्यू दिया गया है उसको कन्वर्ट करके क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप निकाल दो, तो याद रहेगा आपको, जो शुद्ध जल है वो कितने डिग्री फ़ारेनहाइट पर जम जाएगा? बत्तीस डिग्री। और कितने डिग्री सेल्सियस पर जमेगा? तो जीरो डिग्री। फ़ारेनहाइट बोले तो बत्तीस डिग्री। अगला क्वेश्चन, अवतल लेंस में हमेशा निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिबिंब बनता है? अवतल लेंस में हमेशा कौन सा प्रतिबिंब बनता है? आभासी और सीधा। क्या? आभासी और सीधा। आभासी और सीधा अवतल लेंस में प्रतिबिंब बनता है। आभासी और सीधा प्रतिबिंब अवतल लेंस में बनता है हमेशा, ठीक है, ऑलवेज, हमेशा जो प्रतिबिंब बनता है आभासी और सीधा प्रतिबिंब अवतल लेंस में बनता है, ठीक है। अवतल लेंस में हमेशा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है अवतल लेंस में हमेशा। ध्वनि का तारत्व किस पर निर्भर करता है? ध्वनि का तारत्व किस पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर। ध्वनि का तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। ध्वनि का तारत्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। गैलीलियो के गिरते पिंड के नियम को और किस नाम से जाना जाता है? जो गैलीलियो के गिरते पिंड है वो और किस नियम से जाना जाता है? वो न्यूटन का पहला नियम है। गैलीलियो के गिरते पिंड को हम लोग न्यूटन का पहला नियम भी कह सकते हैं, ठीक है। गैलीलियो के गिरते पिंड के नियम को न्यूटन का पहला नियम भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन ऊर्जा की एक इकाई नहीं है? तो केजी मीटर पर सेकंड जो है, केजी मीटर पर सेकंड ऊर्जा की एक इकाई नहीं है। बाकी न्यूटन मीटर, जूल, ठीक है, ये सारे क्या हैं? ऊर्जा की एक इकाई है, ठीक है। लेकिन केजी मीटर पर सेकंड ये ऊर्जा की यूनिट नहीं है। अगला क्वेश्चन है, रेक्टिफायर का उपयोग निम्न में से किसके परिवर्तन करने में किया जाता है? रेक्टिफायर का उपयोग एस एसी से डीसी, ओ एसी से डीसी कन्वर्ट करने के लिए रेक्टिफायर का हम लोग उपयोग करते हैं, ठीक है। एसी से डीसी कन्वर्ट करने के लिए रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं। एसी से डीसी कन्वर्ट करने के लिए हम लोग रेक्टिफायर का उपयोग करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रेक्टिफायर याद रखिएगा। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने की शक्ति किसके पास है? तो उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनकी संख्या बढ़ाने की शक्ति किसके पास है? तो संसद के पास है, ठीक है, पार्लियामेंट के पास है, संसद के पास है, पार्लियामेंट के पास है, संसद के पास है। तो पार्लियामेंट के पास जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं उनकी उनकी संख्या बढ़ाने की शक्ति पार्लियामेंट के पास है, ठीक है। पार्लियामेंट के पास केवल पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को बढ़ा सकता है, ठीक है। कौन बढ़ा सकता है? पार्लियामेंट।
अगला क्वेश्चन, लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? उपरोक्त सभी द्वारा। यानी कि लोकसभा की बैठक को कभी-कभी स्थगन भी किया जा सकता है, सत्रावसान द्वारा किया जा सकता है, विघटन किया जा सकता है। ठीक है, लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जा सकती है? तो उपरोक्त में से सभी द्वारा। स्थगन क्या होता है? जब कोई भी बैठक को लगा, मान लीजिए आज संसद का सत्र चल रहा है, ठीक है, अब चल रहा है तो मान लीजिए कोई हंगामा हंगामा होने लगा, इसे अध्यक्ष गुस्सा गया, बोला जाओ सदन जो है स्थगित हो गया, अगले मतलब जब तक हम दोबारा नोटिस ना दें, तो स्थगित कर देता है कि जाओ आज चर्चा नहीं होगा, तो उसको स्थगित कराएंगे। सत्रावसान राष्ट्रपति द्वारा किए जाते हैं, यानी कि संसद का सत्र चल रहा है, जैसे मानसून सत्र चल रहा है, ठीक है, या ग्रीष्मकालीन या जो भी विंटर, तो अगर मान लीजिए अभी ग्रीष्मकालीन सत्र चल रहा है, तो जब ग्रीष्मकालीन सत्र तीनों महीना चल जाए तब अगले जो सत्र आने वाले होते हैं जैसे मानसून सत्र, तो तब तक के लिए राष्ट्रपति क्या करते हैं, सदन का सत्रावसान कर देते हैं। ठीक है, एक लंबे समय तक सत्रावसान चलता है। लेकिन स्थगन क्या होता है, एक कम समय के लिए होता है, पार्टिकुलर समय के लिए होता है स्थगन। सत्रावसान एक फिक्स्ड होता है, लंबे समय के लिए होता है, राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। विघटन भी राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, लेकिन विघटन होने के बाद अगला इलेक्शन के बाद ही संसद का थी बैठक होगी, संसद सॉरी लोकसभा का बैठक होगा नहीं होगा या जो भी, ठीक है। तो लोकसभा का बैठक स्थगित किया जाता है। बैठक केवल एक बैठक को स्थगित करता है, जबकि सत्रावसान कई बैठक को स्थगित कर सकता है। विघटन तो समझ लीजिए कि लोकसभा भंग ही हो गया। तो इसका राइट आंसर उपरोक्त में से सभी होगा कि लोकसभा की बैठक को समाप्त किया जा सकता है स्थगन द्वारा, सत्रावसान द्वारा, विघटन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस आधार पर दिया जाता है? उनकी जनसंख्या के अनुपात में स्थान दिया जाता है। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व उनकी जनसंख्या के अनुपात में दिया जाता है। उनकी जनसंख्या के अनुपात में राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की उद्देशिका अथवा प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू होती है? भारतीय संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू होती है? हम भारत के लोग से। ये तो सब सारे जानते हैं, हम भारत के लोग संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए हम सब में, बस यही है और क्या। We the people of India having solemnly resolved to constitute of India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of जस्टिस, सॉरी हाँ, इक्वालिटी ऑफ जस्टिस, पॉलिटिकल मतलब sorry liberty of justice, political, economical, इस तरह से है कुछ, मुझे याद था अभी भूल रहा। चलिए आगे बढ़ता हूँ। संविधान के किस संशोधन द्वारा लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी? लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाई गई है संविधान के संशोधन के द्वारा, पहला तो ये है। दूसरी बात कि पहले 525 था, अब 545 कर दिया, ठीक है। तो ये कौन से संविधान संशोधन के तहत ऐसे बदलाव किए गए? तो इकतीसवां संविधान संशोधन, क्या इकतीसवां संविधान संशोधन के तहत 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया। किसको? लोकसभा के सदस्यों की संख्या। इकतीसवां याद रखिएगा, थर्टी वन, थर्टी वन यानी इकतीसवां संविधान, थर्टी वन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के तहत लोकसभा के सदस्यों की संख्या जो थी वो 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया। अगला क्वेश्चन, राज्यों के सीमा क्षेत्र में वृद्धि, कमी, नाम परिवर्तन से संबंधित विधेयक पर निम्नलिखित में से किसकी पूर्व मंजूरी आवश्यक है? अगर किसी भी राज्य की सीमा क्षेत्र में वृद्धि करनी हो, कमी करनी हो या नाम बदलना हो तो इसके इसके लिए हमें पहले राष्ट्रपति की मंजूरी लेनी आवश्यक है, ठीक है। राष्ट्रपति की मंजूरी लेने के बाद ही हम किसी राज्य का नाम बदल सकते हैं, उसके क्षेत्र में कमी कर सकते हैं, ठीक है, या अन्य सारे कार्य कर सकते हैं। ऐसे विधेयक को इंट्रोड्यूस तभी किया जा सकता है जब राष्ट्रपति की अनुमति हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यानी कि राज्यों का नाम बदलने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी की जरूरत है। राष्ट्रीयों की सीमाओं को बदलने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी की जरूरत होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपको बतलाने कौन सा सही सुमेलित नहीं। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार सही सुमेलित नहीं है। क्यों? क्योंकि धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से I think 28 होगा, होना चाहिए, डी का, सॉरी चौवालीस तैतालीस का, हाँ 28।
धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार आपका अनुच्छेद 25 से 28 तक है, ठीक है। अनुच्छेद 25 से 28 तक धर्म की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। जो धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है उसका उल्लेख अनुच्छेद 25 से 28 तक किया गया, ठीक है। बाकी अन्य सारे सही है, मैं एक बार बोल देता हूँ। समानता का अधिकार 14 से 18, अनुच्छेद 14 से 18 के बीच में समानता का अधिकार का चर्चा किया है। स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22 तक, अनुच्छेद 19 से 22 तक स्वतंत्रता का अधिकार है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 और 24 शोषण के अधिकार विरुद्ध अधिकार से सुरक्षा प्रदान करता है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 होना चाहिए, ठीक है, लेकिन इसमें 25 से 27 है, इसलिए ये गलत। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कितने दिनों के भीतर चुनाव कराने का प्रावधान है? उपराष्ट्रपति का पद अगर खाली हो जाए तो कितने दिन के भीतर नया चुनाव हो जाना चाहिए? इसका कोई समय सीमा नियत नहीं है। यानी कि उपराष्ट्रपति का पद अगर खाली हो तो नए चुनाव के लिए इस संविधान में कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है, ठीक है, कोई भी समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है उपराष्ट्रपति पद अगर रिक्त हो तो नए चुनाव के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, राज्यपाल का वेतन और भत्ते केंद्र की संचित निधि पर भारित होता है, जो कि सही नहीं है, ठीक है, नहीं है। क्यों नहीं सही है? अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है, राज्यपाल के वेतन भत्ते राज्य की संचित निधि पर भारित होती है, ठीक है। यानी कि राज्यपाल के वेतन भत्ते जो होते हैं वो केंद्र के संचित निधि पर नहीं बल्कि राज्य के संचित निधि पर भारित होते हैं, ठीक है। और इसकी नियुक्ति कौन करते हैं राज्यपाल के? राष्ट्रपति, सब जानते हैं, लेकिन आर्टिकल कोई नहीं जानता होगा, ठीक है। आर्टिकल 155 है, ठीक है, क्या है? आर्टिकल 155। आर्टिकल 155 के तहत राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं। आर्टिकल 155 के तहत राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं और राज्यपाल के वेतन भत्ते का निर्धारण कौन करेगा? मतलब कहाँ से होता है? तो केंद्र की संचित निधि से नहीं होता है बल्कि राज्य की संचित निधि से होता है और इनके वेतन भत्ते का निर्धारण भी राष्ट्रपति ही करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति। और देख लेते हैं, राज्य का महाधिवक्ता राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, सही बात है। यानी कि राज्यपाल के बारे में आपको जानने का अवसर मिला, जानिए जानिए। राज्य का महाधिवक्ता राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। प्रसाद पर्यंत पद बोले तो कि जब चाहे राज्यपाल उसको हटा सकते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि सॉरी अगला जो सीखने वाली बात है राज्यपाल के बारे में कि स्वविवेक पर आधारित कार्यों के विषयों में राज्यपाल मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं है। अगर स्वविवेक कुछ ऐसे राज्यपाल के कुछ स्वविवेक शक्तियां प्रदान की गई है संविधान के अंतर्गत, अगर उस मामले में अगर कोई निर्णय लेना हो तो वो मंत्री परिषद की सलाह के लिए बाध्य नहीं है कि वो जो कहेगा वही हम सुनेंगे। कुछ शक्तियां हैं स्व निर्णय लेने के लिए राज्यपाल के पास, ठीक है। और राज्यपाल राज्य की विधायिका का अंग होता है। जिस तरह राष्ट्रपति संसद की, संसद का पार्ट ही होता है, विधायिका का पार्ट होता है, उसी तरह राज राज्यपाल राज्य की विधायिका का अंग होता है, ठीक है। ये सारे फैक्ट्स याद रखिएगा। लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट बात थी वो ये कि केंद्र की संचित निधि पर इनके वेतन भारित नहीं होते, बल्कि राज्य के संचित निधि पर इनका वेतन भत्ता भारित होता है, यानी कि दिया जाता है राज्य के संचित निधि से। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से विषय राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं? तो पुलिस, पुलिस जो है राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं, सब जानते हैं, ठीक है। लॉ एंड ऑर्डर, पुलिस, ये सब, जमीन जायदाद, ये सब स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आते हैं, यानी राज्य सूची के अंतर्गत। और इससे जुड़े कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल राज्य सरकार को है, ठीक है, अन्य सभी मामले छोड़कर, परिस्थितियां छोड़कर। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो संसद को, यानी कि राज्य सूची और एक हो गया राज्य सूची हो गया, एक हो गया केंद्र सूची, एक समवर्ती सूची, और इन सारे सूचियों में जो नहीं आया वो हो गया अपशिष्ट सूची, ठीक है। तो अपशिष्ट सूची पर विषय, अपशिष्ट जो विषय है यानी कि अपशिष्ट विषय है, उस पर कानून कौन बना सकता है? बाकी बचे हुए विषयों पर कानून बन, कौन बनाएगा? तो केंद्र सरकार, यानी कि संसद, ठीक है। संसद का को अधिकार है कि अपशिष्ट विषय पर कानून बना सके, यानी भारतीय संविधान में अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को दिया गया है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किस वर्ष किया गया? राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन 1938 में किया गया। राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन 1938 में किया गया। 1938 में किया गया राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन, ठीक है, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। राष्ट्रीय नियोजन यानी कि national planning commission, national planning commission का गठन 1938 में किया गया था, जिसके अध्यक्ष जे एल एन जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गेल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी में। क्या यार गेल फेल जेल, गेल बोले तो क्या, भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड, ठीक है।
इंडियन सॉरी भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड गेल की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। ठीक है, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन, पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है, यानी कि सप्लाई जो होते हैं, पूर्ति सप्लाई स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करता है। कैसे भाई? सप्लाई, अगर हम सामान को ज़्यादा खेती कर लिए, धान हम उपजा लिए, तो मांग मांग अपने आप उत्पन्न हो जाएगा। ऐसे कैसे? देखते हैं यह किस नियम से संबंधित है। तो से का नियम कहता है कि पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है। से का नियम, से का नियम क्या है? से के नियम के अनुसार पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है। यह नियम वस्तु विनिमय और मुद्रा विनिमय दोनों पर लागू होता है। ठीक है, जो मुद्रा विनिमय होते हैं, यानी कि मुद्रा करेंसी का एक्सचेंज, करेंसी एक्सचेंज और वस्तु एक्सचेंज, यानी कमोडिटीज एंड करेंसी एक्सचेंज दोनों पर ये नियम काम करते हैं। से का नियम कहता है पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है। कि केवल इतना याद रखिए कि पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करता है, ये से का नियम कहता है। उदाहरण क्या है? तो वस्तु विनिमय और करेंसी विनिमय, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, रेखी समिति का संबंध किससे है? अप्रत्यक्ष कर से। अप्रत्यक्ष कर से रेखी समिति का संबंध है। रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर, खुसरो समिति कृषि साख और गोईपोरिया समिति बैंक सेवा सुधार। गोईपोरिया समिति बैंक सेवा सुधार, खुसरो समिति कृषि साख, रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर। अगला क्वेश्चन, भारत में मौद्रिक नीति कौन निर्धारित करता है? आरबीआई। मॉनेटरी पॉलिसी कौन निर्धारित करता है? आरबीआई। आरबीआई आरबीआई का ये बहुत ही बड़ा, मतलब बेसिकली इसी के लिए काम ही करता है आरबीआई। आरबीआई की स्थापना 1935 में होती है, इसका मुख्यालय मुंबई है और बस ठीक है। मॉनेटरी पॉलिसी कौन निर्धारित करता है? आरबीआई। ठीक है, और इसकी स्थापना 1935 में, इसका मुख्यालय बम्बई में। अगला question, tiger man of India के नाम से किसे जाना जाता है? Tiger man of India Kailash Sankhala को जाना जाता है। Tiger man of India Kailash Sankhala को कहते हैं। कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहते हैं। कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहते हैं। ठीक है, ये राजस्थान के निवासी थे। इनके ही नेतृत्व में 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत इनके नेतृत्व में किया गया था, इसीलिए कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये जो प्रोजेक्ट टाइगर था वो 1973 में शुरू किया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू किया गया था।
कौन सांखला? कौन सांखला? कैलाश सांखला, कैलाश पर्वत, ठीक है, कैलाश सांखला। कैलाश बोले तो tiger project, Kailash Sankhala tiger man of India कहा जाता है। यह राजस्थान के कैलाश सांखला को टाइगर ऑफ इंडिया कहा जाता है। राजस्थान के निवासी थे। आरबीआई, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन है, पटना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? पटना पक्षी विहार कटिहार में स्थित है। पटना पक्षी विहार पटना में नहीं है बल्कि कटिहार में है। पटना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? कटिहार में। कटिहार में मेरा दोस्त भी रहता है। पटना पक्षी विहार कटिहार में स्थित है। हिडकल, हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? घाट प्रभा। हिडकल परियोजना घाट प्रभा नदी पर स्थित है। हिडकल, हिडगल, हिडकल, हिडकल परियोजना घाट प्रभा पर स्थित है, घाट प्रभा नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। यार विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ बानवे में। अब प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर में, अब प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे में। उन्नीस सौ तिहत्तर में क्या? प्रोजेक्ट टाइगर, और उन्नीस सौ बानवे में प्रोजेक्ट एलिफेंट। ठीक है, याद रहेगा, याद रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस दो हज़ार बीस का थीम क्या था? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस दो हज़ार बीस का थीम क्या था? तो इसका थीम था our solution are in nature. हमारा जो हल है वो प्रकृति में ही है। हमारा कोई भी समस्या का हल जो है वो प्रकृति में ही है। ठीक है, our solutions are in the nature, our solution are in nature. ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस ट्वेंटी ट्वेंटी का थीम था। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता ट्वेंटी ट्वेंटी का थीम था our solution in nature. Fifty eight है ना। बाईस मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। बाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार बीस में भारत का स्थान क्या है? एक सौ बयालीसवां। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार बीस में भारत का स्थान एक सौ बयालीसवां है। एक सौ बयालीसवां है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जो ट्वेंटी ट्वेंटी है, यानी कि वर्ल्ड प्रेस इंडिपेंडेंट इंडेक्स, ठीक है, में एक सौ बयालीसवां स्थान भारत को है, याद रखिएगा। इसको कौन जारी करता है? तो देख लेते हैं, फिफ्टी नाइन कहाँ गया यार, देखिए ठीक बात नहीं है, जो चीज़ देना चाहिए देता नहीं है eduteria. इसमें दिया गया नहीं है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 कौन जारी करता है, लेकिन मैं अगले वीडियो में इसको जरूर बतलाऊंगा आपको, ठीक है। फिलहाल केवल इतना याद रखिएगा, इसमें टॉप पे नॉर्वे है, भारत का स्थान 142वां है, ठीक है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी हाल ही में, सॉरी आगे देखते हैं, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन बने? जो हमारे नया एजुकेशन पॉलिसी आया था उसमें ये एनएमसी का थे उल्लेख किया गया था, प्रावधान किया गया था कि जो 2020 का शिक्षा है पॉलिसी, एजुकेशन पॉलिसी, उसमें राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का गठन किया जाए, ऐसा प्रावधान था, ठीक है। तो एनएमसी के पहले अध्यक्ष कौन थे? प्रोफेसर सुरेश चंद्रा शर्मा, सुरेश चंद्र शर्मा, सुरेश चंद्र शर्मा। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन बने? Professor Suresh Chandra Sharma, Suresh Chandra Sharma, S C Sharma, S C Sharma, Suresh Chandra Sharma राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष सुरेश चंद्र शर्मा बने। अगला क्वेश्चन, इंडिया पॉजिटिव पुस्तक के लेखक कौन है? चेतन भगत। इंडिया पॉजिटिव पुस्तक के लेखक चेतन भगत हैं। तंजानिया की राजधानी कहाँ है? डोडोमा। डोडोमा तंजानिया की राजधानी है। डोडोमा तंजानिया की राजधानी है। डोडोमा तंजानिया की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, जिला स्तर पर सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली, सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली जिला स्तर पर को संचालित करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना? जिला स्तर पर सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली को संचालित करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर है, ठीक है। सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली को संचालित करने वाला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर है। चलो आगे बढ़ते। भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को। भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है। भारतीय नौसेना दिवस चार दिसंबर को मनाया जाता है। भारतीय नौसेना दिवस चार दिसंबर को मनाया जाता है। विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष सोलर ट्री कहाँ स्थापित किया गया? दुर्गापुर में। विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष कहाँ स्थापित किया गया? दुर्गापुर में। दुर्गापुर में सोलर ट्री स्थापित किया गया, याद रखिएगा, दुर्गापुर में, जो कि बंगाल में पड़ता है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री कहाँ स्थापित किया गया? दुर्गापुर में, ठीक है। दुर्गापुर में, दुर्गापुर में, दुर्गापुर में, दुर्गापुर में विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष स्थापित किया गया है, ठीक है। C S I R C M E R I की आवासीय कॉलोनी में लगाया गया है। कहाँ? C S I R C M E R I आवासीय कॉलोनी में। केवल याद रखिएगा, सी एस आई आर के आवासीय कॉलोनी में लगाया गया है।
ठीक है, चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, युद्ध अभ्यास दे दिया और किस किस देश के बीच में ये अभ्यास किए जाते हैं उनका नाम दे दिया गया। आपको मिलाना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। सही सुमेलित माइनेक्स और जो है वो नहीं है, क्यों? बी जो ऑप्शन है वो गलत है। ठीक है, माइनेक्स भारत और मालदीव के बीच में नहीं है। ठीक है, तो किसके बीच में है भाई, देख लेते हैं। माइनस जो है वो क्या है कि पहला द्विपक्षीय भारतीय नौसेना और जापानी समुद्री आत्मरक्षा बल ने अपना पहला द्विपक्षीय minor sorry mine counter measure exercise MINEX 2019 अभ्यास केरल के कोची में किया था। ठीक है, माइनेक्स माइनेक्स जो है वो किसके साथ, जापान और भारत के बीच में ये एक्सरसाइज हुआ था, युद्धाभ्यास हुआ था। ठीक है, माइनेक्स किसके किसके बीच में हुआ था, भारत और जापान के बीच में। ठीक है, कहाँ हुआ था, केरल के कोची क्या तट पर। ठीक है, 2019 में हुआ था। अब बाकी सब जायर अल बहर भारत और कतर के बीच होते हैं। <clears throat> माइनस केवल गलत है, बाकी सारे सही हैं। ठीक है, माइनस गलत है, बाकी सारे सही हैं। जायर अल बहर आपका भारत और कतर के बीच होता है, भारत और कतर के बीच जायर अल बहर युद्ध अभ्यास होते हैं। ठीक है, और समुद्र शक्ति भारत इंडोनेशिया। ठीक है, चूंकि इंडोनेशिया समुद्र में ही है तो समुद्र शक्ति, तो समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच में एक्सरसाइज होता है, युद्ध अभ्यास होता है। जाइमेक्स जो है वो भारत और जापान के बीच होता है। जाइमेक्स यानी कि जापान इंडिया मेरीन एक्सरसाइज। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन 2020 में साहित्यिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया या किसका चयन किया गया? तो लुइस ग्लिक को, Louis Glück Louis Glück Louis Glück को 2020 में साहित्यिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। लुइस ग्लिक को साहित्यिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। ठीक है, नोबेल पुरस्कार लुइस ग्लिक को साहित्य के क्षेत्र में दिया गया। भारत के बांग्ला साहित्यकार रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में उनके कविता संग्रह गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। वे भारत ही नहीं एशिया के पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। ठीक है, बेसिकली ये तो सबको मालूम होता है कि रविंद्रनाथ टैगोर को पहला नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, लेकिन किस लिए दिया गया था ये बहुत कम लोग को ही मालूम होता है। तो उनकी एक कविता संग्रह थी गीतांजलि, गीतांजलि पुस्तक के लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, गीतांजलि के लिए। ठीक है, professor Louis Glück, professor Louis Glück को इस वर्ष का नोबेल पुरस्कार मिला था, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी का साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। जो लुइस ग्लक हैं, ग्लिक या ग्लक हैं, वो येल यूनिवर्सिटी में अंग्रेजी की प्रोफेसर हैं। Yale Yale <clears throat> Y E L Yale Yale university में वो अंग्रेजी की प्रोफेसर थे। ठीक है, लुइस ग्लिक, याद रखिएगा 2020 के साहित्यिक नोबेल पुरस्कार के बारे में लुइस ग्लिक को। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने शुष्क इलाकों में ग्रीन कारपेट बनाने के लिए जल कला योजना शुरू की? आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश ने ग्रीन कारपेट बनाने के लिए जल कला योजना की शुरुआत की। जल कला योजना की शुरुआत की ग्रीन कारपेट बनाने के लिए आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश ने इसकी शुरुआत की है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, संजीवन नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया। ठीक है, बिहार संजीवन। किस सरकार ने संजीवन नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो बिहार सरकार ने। बिहार सरकार ने संजीवन नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के माध्यम से कोविड नाइन्टीन से संबंधित जानकारी जैसे बचाव के उपाय, जांच, उपचार, नज़दीकी हॉस्पिटल में खाली बेड की जानकारी मिल सकेगी। ठीक है, यानी कि संजीवन ऐप जो है बेसिकली बिहार राज्य से संबंधित है और वो भी कोरोना से संबंधित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर पांच खिलाड़ियों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक है, उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को। ठीक है, उस समय पांच खिलाड़ियों को राजीव गांधी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, उस जिसमें कौन शामिल नहीं है, इन चार ऑप्शन में कौन शामिल नहीं है आपको बतलानी है। तो मनिका बत्रा, विनेश फोगाट, रोहित शर्मा, ये सारे को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया, लेकिन जसप्रीत बुमराह को नहीं दिया गया। जसप्रीत बुमराह शामिल नहीं है राजीव खेल रत्न पुरस्कार में, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में, लेकिन अन्य सारे हैं। जैसे रोहित शर्मा को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था, विनेश फोगाट को मिला था, मनिका बत्रा को मिला था, टोटल पांच लोगों को मिला था। और दो को देख लेते हैं ना। हाँ, रोहित शर्मा को मिला, ठीक है, मनिका बत्रा को मिला, विनेश फोगाट को मिला, रानी रामपाल, रानी रामपाल जो कि हॉकी की खिलाड़ी हैं, रानी रामपाल हॉकी की खिलाड़ी हैं, उनको मिला था, रानी रामपाल को मिला था। रोहित शर्मा जो क्रिकेट के खिलाड़ी। एक और था मरियप्पन टी, मरियप्पन टी, खाली याद रखिए मरियप्पन, ये पैरा एथलेटिक्स थे, ठीक है। मरियप्पन, रोहित शर्मा, मनिका बत्रा, विनेश फोगाट, रानी रामपाल। फिर से बोल देता हूँ, रोहित शर्मा, मरियप्पन, मनिका बत्रा, विनेश फोगाट, रानी रामपाल, ये सारे लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया था। जसप्रीत बुमराह को नहीं दिया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित है, ठीक है, कौन सा जोड़ा सही है? तो नुआई, नुआखाई उत्सव उड़ीसा, ये गलत है। चापकर कूट उत्सव मिजोरम, ये भी सही है यार, यानी कि पहला दूसरा तीसरा सारे सही है, ठीक है। नुआखाई उत्सव उड़ीसा में होता है, चापकर कूट उत्सव मिजोरम में होता है। जितना कूट कूट आए, चापकर कूट कूट, तो कूट जो इस उत्सव होंगे वो मिजोरम में होंगे, ठीक है। फूलदेई उत्सव उत्तराखंड में, ठीक है, फूलदेई उत्सव, फूलदेई उत्सव उत्तराखंड में, फूलदेई उत्सव उत्तराखंड में, चापकर कूट उत्सव मिजोरम में, चापकर कूट मिजोरम में, फूलदेई उत्तराखंड में, नुआखाई उड़ीसा में, नुआखाई उड़ीसा में, चापकर कूट मिजोरम में, फूलदेई उत्तराखंड में, ये सारे सही हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने हाल ही में सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरू की? राजस्थान ने। राजस्थान ने सैनिकों के लिए निःशुल्क सेवा बस शुरू की। किसने? राजस्थान ने। प्रसिद्ध व्यक्ति बलवीर सिंह जिनका निधन मई 2020 में हुआ, वह किस खेल से संबंधित थे? हॉकी से। बलवीर सिंह हॉकी खेल से संबंधित है जिनका निधन हो गया हॉकी से। अगला क्वेश्चन, भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019 जो कि सोलहवीं रिपोर्ट है, भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019 के अनुसार देश में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का वन आवरण क्षेत्र प्रतिशत में कितना है? भौगोलिक क्षेत्रफल का वन आवरण क्षेत्र इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत, इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत अकॉर्डिंग टू भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019, इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट, इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट। अगला क्वेश्चन, यूएस ओपन 2020 पुरुष विजेता डोमिनिक थियम निम्न में से किस देश के खिलाड़ी थे? तो सबसे पहले तो याद रखना कि यूएस ओपन 2020 पुरुष विजेता कौन थे? Dominic Thiem, Dominic Thiem. अगला कि ये किस देश से थे? ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया से यूएस ओपन 2020 पुरुष विजेता डोमिनिक थियम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर किस देश के राष्ट्रपति को अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है? सूरीनामा। सूरीनामा देश के राष्ट्रपति को बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर आमंत्रित किया गया था। सूरीनामा, सूरीनामा बहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर आमंत्रित थे, ठीक है, सूरीनामा के राष्ट्रपति को। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली सौर आधारित जल पूर्ति परियोजना की शुरुआत किस राज्य में किया गया? अरुणाचल प्रदेश में। जी हाँ, अरुणाचल प्रदेश में भारत की पहली सौर आधारित जल आपूर्ति परियोजना की शुरुआत की गई। भारत की पहली सौर आधारित जल आपूर्ति परियोजना की शुरुआत अरुणाचल प्रदेश में किया गया, अरुणाचल प्रदेश में किया गया, ठीक है। जल आधारित सौर, सॉरी, सौर आधारित जल पर जल आपूर्ति परियोजना। अगला क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी परमाणु संलयन परियोजना किस देश में स्थापित किया जा रहा है? विश्व की सबसे बड़ी परमाणु संलयन परियोजना किस देश में स्थापित किया जा रहा है? फ्रांस में। फ्रांस में सबसे बड़ी परमाणु संलयन परियोजना स्थापित किया जा रहा है फ्रांस में। विश्व की सबसे बड़ी परमाणु संलयन परियोजना फ्रांस में स्थापित किए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के लिए अगले दो वर्षों के लिए अध्यक्ष के रूप में किस देश को चुना गया है? तो भारत और फ्रांस को अगले दो वर्षों के लिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष देश चुना गया है, भारत और फ्रांस को। सत्ताईसवां एपेक सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? मलेशिया में। सत्ताईसवां एपेक सम्मेलन 2020 का आयोजन मलेशिया में किया गया। मलेशिया में किया गया है एपेक सम्मेलन 2020 का आयोजन, ठीक है। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 कितने चरण में संपन्न हुआ? तीन चरणों में। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 तीन चरणों में संपन्न हुआ। बिहार विधानसभा चुनाव तीन चरणों में संपन्न हुआ था 2020 का, ठीक है। इस बार सत्रहवीं विधानसभा चुनाव हुआ था, बिहार की सत्रहवीं विधानसभा हुआ था इस बार, ठीक है, याद रखिएगा कि ना, सत्रहवीं विधानसभा चुनाव जो कि 2020 में हुआ था, तीन चरणों में हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के कारण मास्क के अनिवार्यता को लेकर कानून बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? राजस्थान। राजस्थान जो है वो कोविड नाइन्टीन के लिए मास्क को अनिवार्य कर दिया है, ठीक है, कि आपको पहनना ही पहनना है, ठीक है। राजस्थान जो कि पहला राज्य है, देश का पहला राज्य है जो जो कोविड नाइन्टीन के कारण मास्क को अनिवार्यता को लेकर कानून बनाया, राजस्थान। राजस्थान याद रखिएगा, राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, कठोपनिषद का संबंध किस वेद से?
यजुर्वेद। यजुर्वेद से कठोपनिषद का संबंध है। यजुर्वेद से कठोपनिषद का संबंध है। कठोपनिषद का संबंध यजुर्वेद से है। अगला क्वेश्चन है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कणाद मुनि थे। वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कणाद मुनि थे। चौरासी, कणाद मुनि, यार ये क्या बात हुआ, देख लेते हैं। अच्छा अच्छा, कणाद मुनि थे, याद रखिएगा, हमेशा क्वेश्चन पूछता लोग गलती करके आते हैं। वैशेषिक दर्शन, वैशेषिक विशेषिक दर्शन जो है वो कणाद मुनि थे। इसके प्रतिपादक कणाद मुनि। विशेष कण, कुछ विशेष कण होते हैं, मुनि होते हैं, कण, ठीक है, तो कण से याद रखिएगा विशेष कण। तो वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कणाद मुनि थे, ठीक है। और कपिल मुनि जो थे वो सांख्य दर्शन के थे, ठीक है। और पतंजलि के जो जो संबंधित हैं वो योग दर्शन। पतंजलि जो प्रतिपादक हैं वो उनका जो दर्शन था योग दर्शन था, ठीक है। एक बार मैं बोल देता हूँ ठीक से, ये तो याद ही रखिएगा कि वैशेषिक दर्शन कणाद मुनि, उसके बाद सांख्य दर्शन कपिल मुनि, सांख्य दर्शन कपिल मुनि, योग दर्शन पतंजलि, न्याय दर्शन गौतम ऋषि, न्याय दर्शन गौतम ऋषि, पूर्व मीमांसा जैमिनी, पूर्व मीमांसा जैमिनी, मीमांसा जो है जैमिनी, मीमांसा जैमिनी, न्याय दर्शन गौतम ऋषि, योग दर्शन पतंजलि, सांख्य दर्शन कपिल मुनि और वैशेषिक दर्शन कणाद मुनि। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस मगध सम्राट को कुनिक कहा जाता है? अजात शत्रु को कुनिक कहा जाता है, ठीक है। कुनिक किस मगध सम्राट को कहते हैं? अजात शत्रु को। अजात शत्रु को मगध सम्राट को अजात शत्रु को कुनिक कहा जाता है। अजात शत्रु को कुनिक कहा जाता है, कुनिक, कुनिक। अगला क्वेश्चन, हर्षे सर्व नामक सिंचाई कर को किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने, एफ एस टी इसको शॉर्ट में कहते हैं। फिरोज शाह तुगलक ने हरवे सर्व, हरवे सर्व नामक सिंचाई कर लगाया था, ठीक है। इरिगेशन टैक्स किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। सिंचाई कर किसने लगाया? फिरोज शाह तुगलक ने। इसका नाम क्या था? हरवे सर्व नामक सिंचाई कर फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। फिरोज शाह तुगलक ने हरवे सर्व नामक सिंचाई कर को फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था, जो उपज का लगभग एक बटा दस भाग होता था। उपज का एक बटा दस भाग हरवे सर्वा नामक सिंचाई कर लगाया जाता था, ठीक है। कौन लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। किस सूफी संत का आदि ग्रंथ में जिक्र किया गया है? किस सूफी संत का आदि ग्रंथ में जिक्र किया गया है? तो बाबा फरीद।
बाबा फरीद का जिक्र आदि ग्रंथ में किया गया है, जो कि एक सूफी संत थे। ठीक है, बाबा फरीद एक सूफी संत थे जिनका जिक्र आदि ग्रंथ में किया गया। बाबा फरीद एक सूफी संत थे जिनका जिक्र आदि ग्रंथ में किया गया है। ठीक है, बाबा फरीद। किस युद्ध को जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि ग्रहण की थी? किस युद्ध को जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी? खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि ग्रहण की थी। ठीक है, खानवा का युद्ध जीतने के बाद गाजी की उपाधि धारण की थी बाबर ने। खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 ईस्वी को हुआ था। खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527, कब? 1527 में, 17 मार्च 1527 में खानवा का युद्ध हुआ। इसके जो, ये जो किसके किसके बीच में हुआ था, एक तो बाबर था ही, एक था मेवाड़ के शासक राणा सांगा, यानी कि राणा सांगा मेवाड़ के शासक थे। राणा सांगा और बाबर के बीच में खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 में। 17 मार्च 1527 में राणा सांगा और बाबर के बीच में खानवा का युद्ध हुआ। इस युद्ध में बाबर विजय हुआ था और गाजी की उपाधि धारण की थी। गाजी की उपाधि धारण की थी इस युद्ध के विजय के उपरांत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को अंग्रेजों ने रंगून निर्वासित किया था? बहादुर शाह द्वितीय। ठीक है, बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय को अंग्रेजों ने रंगून निर्वासित कर दिया था, भगा दिया, यानी कि या जो भी कहो निकाल दिया। ठीक है, अंग्रेजों ने नगूर रंगून निर्वासित कर दिया था बहादुर शाह द्वितीय को। रंगून, रंगून बहादुर शाह द्वितीय। अगला क्वेश्चन, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि के तहत समाप्त हुई थी? मंगलौर की संधि। ठीक है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध मंगलौर की संधि के तहत समाप्त हुआ था। ठीक है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध मंगलौर की संधि के तहत समाप्त हो गया था। ठीक है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध आपका 1780 से 84 तक चला था। इसमें हैदर अली की हार हुई थी। इसी के साथ मैंगलोर की संधि के द्वारा यह युद्ध समाप्त हुआ। इस समय गवर्नर जो था वारेन हेस्टिंग था। ठीक है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर जनरल जो थे कौन थे? वारेन हेस्टिंग थे, वारेन हेस्टिंग थे। ठीक है, और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ? 1780 से 84 में, 1780 से 84 तक। ठीक है, वारेन हेस्टिंग इस समय के गवर्नर जनरल थे, गवर्नर थे वारेन हेस्टिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन बिहार के बांकीपुर में आयोजित हुआ? 1912 में। 1912 में कांग्रेस का अधिवेशन बिहार के बांकीपुर जिले में हुआ था, यानी बांकीपुर जगह में 1912 में हुआ था। बांकीपुर कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन बिहार के किस जिले में हुआ था? बांकीपुर में, ठीक है। सत्ताईसवां कांग्रेस अधिवेशन का आयोजन 1912 में बांकीपुर में हुआ था। इसकी अध्यक्षता R N Madholkar, R N Madholkar, ठीक है। इसमें जानने के लिए बहुत कुछ है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ देगा। जैसे कि देखिए, इसमें आपको याद रखनी है क्या कि पहला, ये सत्ताईसवां कांग्रेस का अधिवेशन था। कितना? सत्ताईसवां, ठीक है, याद रखिएगा सत्ताईसवां। कब हुआ था? 1912 में। दो हो गया, यानी कि सत्ताईसवां याद रखना है, 1912 याद रखना। तीसरा कहाँ हुआ था? बांकीपुर में। कहाँ हुआ था? बांकीपुर में। चौथा, इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? R N Madholkar, R N Madholkar, R N, R N run, ठीक है, R N Madholkar, R N Madholkar, ठीक है। तो इसमें चार चीज़ें याद रखनी है आपको। एक सत्ताईसवां उन्नीस सौ बारह बांकीपुर, आर एन मधोलकर। सत्ताईसवां उन्नीस सौ बारह बांकीपुर, आर एन मधोलकर। सत्ताईसवां उन्नीस सौ बारह बांकीपुर, आर एन मधोलकर, ठीक है, याद रहेगा। तो क्वेश्चन क्या था, किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन बिहार के बांकीपुर में आयोजित किया गया? 1912 में। कौन सा था? सत्ताईसवां अधिवेशन था कांग्रेस का, ठीक है। अध्यक्षता कौन? आर एन माधोलकर। कहाँ? बांकीपुर में। अगला क्वेश्चन, लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा किए गए थे। द्वारकानाथ टैगोर द्वारा लैंड होल्डर सोसाइटी संगठन की स्थापना की गई थी। द्वारकानाथ टैगोर ने की थी इसकी स्थापना। मुख्यालय इसका था कलकत्ता में। इसकी स्थापना 1838 में हुआ था। 1838 में लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना हुई थी द्वारकानाथ टैगोर द्वारा। अगला क्वेश्चन, मोंटेग घोषणा को किस भारतीय ने सूर्यविहीन उषा काल कहा था? मोंटेग्यू घोषणा को, जो मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था आपको 1919 के आसपास, मोंटेग्यू घोषणा को किस भारतीय ने सूर्यविहीन उषा काल कहा था? सूर्यविहीन उषा काल बाल गंगाधर तिलक ने। मोंटेग्यू की घोषणा को बाल गंगाधर तिलक ने सूर्यविहीन उषा काल कहा था। सूर्यविहीन उषा काल कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या था? पीला बक्सा। उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह था पीला बक्सा।
येलो बॉक्स, ठीक है, पीला बक्सा, येलो बॉक्स उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह था। अगला क्वेश्चन, दिए गए पुस्तक एवं उनके लेखक का सही मिलान करें। यहाँ पुस्तक का नाम है, यहाँ लेखक का नाम है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है फोर सी, चार पंचानवे का सी, पंचानवे का सी, ओके, यानी कि आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी लिखा था, आप जानते हैं। आनंद मठ क्या है, एक पुस्तक है, ठीक है। आनंद मठ आनंद आनंद मठ पुस्तक की रचना कौन की थी? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। और अभ्युदय अभ्युदय की रचना मदन मोहन मालवीय ने की थी। अभ्युदय की रचना मदन मोहन मालवीय ने की थी। ब्रोकेन विंग की रचना सरोजनी नायडू ने की थी। ब्रोकेन विंग की रचना सरोजनी नायडू ने की थी। इंडिया टुडे की रचना रजनी पाम दत्त, रजनी पाम दत्त ने की थी। India Today Rajni Palme Dutt, India Today Rajni Palme Dutt, India Today Rajni Palme Dutt, ठीक है। और ब्रिकन विंग की रचना सरोजनी नायडू, अभ्युदय की रचना मदन मोहन मालवीय, आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी। अगला क्वेश्चन, रेशमी रुमाल षड्यंत्र किससे संबंधित है? मौलवी उबैदुल्ला सिंधी, मौलवी उबैदुल्ला सिंधी से संबंधित है रेशमी रुमाल षड्यंत्र। रेशमी रुमाल षड्यंत्र मौलवी उबैदुल्ला सिंधी से संबंधित है। रेशमी रुमाल षड्यंत्र मौलवी उबैदुल्ला सिंधी से संबंधित है, छियानवे का, ठीक है, ओके। मौलवी उबैदुल्ला सिंधी रेशमी रुमाल षड्यंत्र से संबंधित है, खुदाई सेना से संबंध रखते थे। ये जो है खुदाई खिदमतगार सेना से संबंध रखते थे मौलवी उबैदुल्ला सिंधी। प्रथम दस पूर्ण संख्या के घनों का योग है 2025। प्रथम दस पूर्ण संख्या के घनों का योग है दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, ठीक है। बाकी सारे मैथ्स के क्वेश्चन है, आप देख लेना, इसका मैंने राइट आंसर टिक आउट कर दिया है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मैथ्स में तो कोई तकलीफ़ नहीं होगी, ठीक है। तो आई होप कि आपको लेक्चर अच्छे लगे होंगे और लग रहे होंगे, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहे हों और आपको लगता है कि मैं आगे इसी तरह के वीडियो बनाता रहूं और आपके लिए कुछ नया नया चीज़ सीखने के लिए लाता रहूं, ठीक है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है, लाइक करिए और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। तो तब तक के लिए बने रहिए। जय हिंद, जय भारत। जल्द ही आपसे मुलाकात होगी अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए खैरियत।